पर्यावरण अध्ययन कक्षा पाँच, पाठ पाँच। ज्ञानेंद्रियों का कमाल। बच्चों, पिछले वीडियो में हमने जाना कि कान, नाक, आँख, जीभ और त्वचा हमारी पाँच ज्ञानेंद्रियाँ हैं। सुनना, देखना, चखना, सूंघना और महसूस करना, यह पाँच भावनाएँ हैं जो हमें बाहरी दुनिया का बोध कराती है। हमारे जैसे ही सभी जानवरों के पास भी पाँच ज्ञानेंद्रियाँ होती हैं, जो हम मनुष्य से कहीं ज़्यादा शक्तिशाली और विकसित होती है। कह सकते हैं कि इनके पास शक्तिशाली ज्ञानेंद्रियाँ या सुपर सेंस होती हैं। आप जानते हैं, जानवरों में ये ज्ञान इंद्रियाँ इन्हें मदद करती है भोजन तलाश करने में, अपने आप को दूसरे शिकारी जानवरों से बचाने में और अपने क्षेत्र को चिन्हित करने में। तो चलिए पाठ में आए हुए विभिन्न जीव जंतुओं जो हमारे आसपास रहते हैं, उनके ज्ञान इंद्रियों के बारे में जानते हैं। शुरू करते हैं चींटी से। बच्चों, क्या आपने किसी मीठी चीज़ के पास चींटियों का झुंड देखा है? हाँ, आपने देखा होगा कैसे वे कतार में एक पंक्ति में चलती हैं। आपको क्या लगता है, चींटियों को सूंघने का यह शक्तिशाली ज्ञानेंद्रियाँ क्यों होती हैं? चींटी एक सामाजिक कीट है। सूंघ कर वह अपने समूह के अन्य चींटियों तक पहुँच जाती है। बहुत साल पहले एक वैज्ञानिक ने चींटियों पर कई प्रयोग किए थे। उन्होंने बताया कि चींटियाँ चलते समय जमीन पर कुछ ऐसा रसायन छोड़ती हैं जिसे सूंघकर सीधे आने वाली चींटियाँ को रास्ता मिल जाता है। बच्चों, अब मैं आपसे एक प्रश्न करती हूँ। अंधेरे में भी मच्छर आपको काटते हैं, है ना? तो क्या आप बता सकते हैं कि अंधेरे में मच्छर आपको कैसे पहचान लेते हैं? मच्छर आपके शरीर की गंध, खासकर पैरों के तलवे और शरीर की गर्मी से आपको ढूंढ लेते हैं। इसी प्रकार अन्य कीट जैसे रेशम के कीट आदि अपनी मादा की गंध को पाकर उसे पहचान लेते हैं। अच्छा बच्चों, कभी आपने कुत्तों को ध्यान से देखा है? कुत्तों में सूंघने की शक्ति बहुत ही अधिक होती है। सड़कों पर कुत्तों की भी अपनी जगह बटी हुई होती है। एक कुत्ता दूसरे कुत्ते के मल मूत्र की गंध से ही जान लेता है कि उसके इलाके में बाहर का कुत्ता आया था। कुत्तों में सूंघने की शक्ति कमाल की होती है। इसी कारण से कुत्तों को घर में रखवाली के लिए रखा जाता है। यहाँ तक कि आर्मी और पुलिस में भी कुत्तों को इसी कारण से पालते हैं।
अब हम बात करते हैं कुछ कुछ पक्षियों की, जैसे चील, बाज और गीध। इन पक्षियों को हमसे चार गुना ज़्यादा दूर तक देखने की क्षमता होती है। जो चीज़ हमें दो मीटर की दूरी से दिखाई पड़ती है, वही चीज़ ये पक्षी आठ मीटर की दूरी से देख लेते हैं। बच्चों, क्या आपने ध्यान दिया है कि ज़्यादातर पक्षियों की आँखें उनके सिर के दोनों तरफ़ होती हैं? इससे वे एक ही समय में दो अलग अलग चीज़ों पर नज़र डाल सकती हैं। और जब ये बिल्कुल सामने देखती हैं, तब इनकी दोनों आँखें एक ही चीज़ पर होती है। आपने देखा होगा कि कई पक्षियाँ अपनी गर्दन बहुत ज़्यादा हिलाती हैं। जानते हो क्यों? इन पक्षियों की आँखों की पुतलियाँ घूम नहीं पाती, इसलिए वे अपनी गर्दन घुमाकर आसपास देखते हैं। ये दुनिया है ना बच्चों, बहुत ही रंग बिरंगी। हमें इतने सारे रंग दिखाई देते हैं, परंतु जानवरों को क्या ये रंग दिखाई देते हैं? दिन में जगने वाले जानवर कुछ रंगों को देख पाते हैं, लेकिन रात में जगने वाले जानवरों को हर चीज़ काली और सफ़ेद ही दिखाई देती है। बिल्ली, जो कि एक छोटा सा जीव है, आप देख पाते होंगे अपने घरों में भी, वह धीमी से धीमी आवाज़ को सुन लेती है। शेर की भी सुनने की क्षमता बहुत ही तीव्र होती है। वह घास के हिलने तथा घास के बीच किसी जानवर के हिलने का अंतर का पता कर लेती है। शेर का कान जो होता है, वह सभी दिशाओं में घूम सकता है, जिससे चारों दिशाओं से आने वाली ध्वनियों को वह सुन पाता है। हाथी के कान बड़े बड़े और सूप के जैसे होते हैं, जो आवाज़ों को इकट्ठा करके सुनने में सहायता करता है। आइए अब देखते हैं सांप को, सांप कैसे सुनता है। तो सांप की जो बाहरी कान होती है वह नहीं होती है, वे ज़मीन पर होने वाले कंपन को ही महसूस कर पाते हैं। कुत्ता कुत्ता धीमी से धीमी आवाज़ को भी सुन लेता है, इसलिए तो हम उसे घर की रखवाली के लिए रख पाते हैं। आइए अब हम कुछ ऐसे जानवरों को जानते हैं जो अपने आसपास मौजूद खतरों को महसूस कर लेते हैं। ये आप देख रहे हैं लंगूर। लंगूर जंगल में ऊँचे पेड़ पर बैठे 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 ही मुसीबत यानी जैसे शेर या चीता के आने पर एक खास प्रकार का आवाज़ निकालकर अपनी और अपने साथियों को सूचित करता है। इसी प्रकार पक्षी भी खास आवाज़ निकालते हैं। कुछ पक्षी अलग-अलग खतरों के लिए अलग-अलग आवाज़ें निकालती हैं, जैसे उड़कर आने वाले खतरे या दुश्मन के लिए अलग आवाज़, ज़मीन पर चलकर आने वाले खतरे या दुश्मन के लिए दूसरी प्रकार की आवाज़। इन आवाज़ों को सुनकर इन इलाकों में रहने वाले अन्य जानवर भी सचेत हो जाते हैं और अपनी जान बचा पाते हैं।
आ, हमारे आसपास के जो जानवर हैं उनकी ज्ञान इंद्रियाँ इतनी अधिक विकसित होती हैं कि वे पृथ्वी में पृथ्वी में होने वाली कुछ अनहोनी जैसे सुनामी, भूकंप आदि का पता हमसे पहले लगा लेते हैं। सन 2004 दिसंबर में आए सुनामी से कुछ समय पहले जानवरों की चेतावनी भरी आवाज़ और अजीब व्यवहार से अंडमान में जो मौजूद थी एक खास आदिवासी जाति, उन्होंने अपनी जान बचाई थी उस इलाके को खाली करके। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो जानवर होते हैं वे कम्युनिकेट करते हैं, एक दूसरे से संवाद कर पाते हैं अपने इंद्रियों द्वारा। तो इस प्रकार हमने सीखा जानवरों में देखने, सुनने, सूंघने और महसूस करने की शक्ति बहुत तेज होती है। तो आशा करती हूँ बच्चों कि अब आप अपने आसपास के जानवरों का अवलोकन कर पाएँगे और उनके ज्ञान इंद्रियों को की समझ विकसित कर पाएँगे। धन्यवाद।